नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। भारत के लिए एक अच्छी खबर आई कि अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने Modi जी से बात की और उस बात में अमेरिका ने भारत को अमेरिका में होने वाला G7 का सम्मेलन उसमें इनवाइट किया है, निमंत्रण दिया है। और जैसा कि पहले ही संदेश दिया था अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कि वो जो G7 है अब उसको और मजबूत किया जाएगा ताकि चाइना का प्रभुत्व को ख़त्म किया जा सके। जैसा कि पिछले दिनों से हम देख रहे हैं कि चाइना की वजह से पूरी दुनिया आज कोरोना की गिरफ्त में है और अमेरिका बार बार इस बात को कहता रहा है कि चाइना के से ही ये कोरोना वायरस फैला है और हम इसकी जांच करा रहे हैं। तो वहीं उन्होंने जो है इसको घेरने की तैयारी शुरू की और WHO पर भी उन्होंने सख्त कदम उठाया। तो आज भारत को उन्होंने निमंत्रण दिया है, Modi जी को निमंत्रण दिया अमेरिका में G7 को अब G11 बना दिया जाएगा। और वहीं उन्होंने पहले ही संदेश दिया था कि अब जैसे कि आप जानते हैं पहले उसमें America, France, United Kingdom, Canada, Italy, Germany और जापान देश थे, लेकिन अब इस G7 को G11 बनाकर चाइना के विरुद्ध खड़ा करके और मजबूती प्रदान करने के लिए अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने पहले ही हमें कहा था कि भारत को भी इसमें शामिल किया जाएगा, क्योंकि भारत के बिना चाइना के विरुद्ध कोई भी लड़ाई पूरी नहीं हो सकती और इसलिए अब उसमें भारत को भी शामिल किया जाएगा, रूस, साउथ कोरिया और ऑस्ट्रेलिया को भी इस समूह में शामिल किया जाएगा। तो आप देखिए कि कहाँ तो ऑस्ट्रेलिया है, कहाँ रूस है और इतने बड़े बड़े देश हैं, और वहीं भारत को भी इस समूह में शामिल करके एक सम्मान की बात भारतवासियों के लिए है, भारत के लिए है। और ये Modi जी की एक कूटनीति और विदेश नीति भी है एक तरह से पूरी दुनिया के लिए कि देखिए किस तरह से भारत ने अभी Modi जी के नेतृत्व में अमेरिका से कितने अच्छे रिश्ते रखे हैं, वहीं जितने अच्छे रिश्ते उनके अमेरिका से हैं वैसे ही रिश्ते अन्य देशों से भी हैं। तो आ, अमेरिका के राष्ट्रपति जैसे ही चाइना ने बॉर्डर एरिया पे भारत के तनाव शुरू किया और सैनिकों की गश्त बढ़ाई, तभी आ, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने चाइना को चेतावनी रूप में ये कहा था कि हम बीच में हैं। मध्यस्थता का जब एक प्रपोजल दिया था तभी ये संकेत था चाइना के लिए कि हम बीच में हैं, भारत अकेला नहीं है, हम भारत के साथ खड़े हैं। और इसी बात से चाइना बौखला गया था और उस चाइना ने बौखलाहट में ही कई बार ऐसी बातें बोली हैं और उसने भारत को धमकाने वाले लहजे में यह कहा कि अमेरिका और चाइना का कोल्ड वार है, इस बीच में भारत ना आए।
तो ये भारत के लिए बहुत गौरव की बात है। वहीं उन्होंने चाइना के बॉर्डर को लेकर जो तनाव है इसके ऊपर भी Modi जी से बातचीत की है कि चाइना का जो बॉर्डर है, अमेरिका के राष्ट्रपति कह ही चुके हैं कि इसको हल्के में नहीं लेना है, कि ये चाइना की बहुत बड़ी चाल है, ये कोरोना वायरस से ध्यान बटाने के लिए ये इस तरह का आर्टिफिशियल हैकड़ी दिखाने की कोशिश कर रहा है, ये बॉर्डर एरिया में दखल करने की कोशिश कर रहा है। तो भारत के साथ अमेरिका कंधे से कंधा लड़ाकर खड़ा है और ये चाइना ने बात बात पर संदेश दिया है। वहीं ये आज जो है जो बातचीत हुई है वो WHO को लेकर भी हुई है कि इसके रिफॉर्म में बात की जाए, उसको लेकर के सख्त कदम अमेरिका ने पहले ही उठाया कि जो फंड WHO को दिया जाता था उन्होंने पहले ही कहा था कि अगर आपने इसमें कोई सुधार नहीं किया तो हम ये पूरी तरह फंड को बंद कर देंगे। आज जब ये कमान भारत के हाथ में आई है तो शायद कहीं चाइना अमेरिका का भरोसा अब WHO पर पुनर्स्थापित हो, क्योंकि अब बीच में Narendra Modi जी हैं और इसलिए Modi जी से डोनाल्ड ट्रंप की मित्रता ये जताती है कि वो हर मुद्दे पर किस तरह से बात करते हैं। तो WHO के मुद्दे पर भी बात हुई है। वहीं आज की बातचीत में कोरोना वायरस को लेकर भी दोनों देश के नेताओं ने बात की। जैसा कि हम जानते हैं कि भारत बड़ी निपुणता के साथ इस कोरोना के महामारी से लड़ा है और इसको फैलने से रोका है। इससे लड़ाई में पूरी दुनिया की मदद भी की है। भारत की जो जनसंख्या है उसको देखते हुए, जैसा कि वैज्ञानिक और डॉक्टरों की राय थी, जैसा कि स्वास्थ्य विभाग की और WHO की राय थी, ऐसा लोग आइडिया लगा रहे थे कि भारत की 140 करोड़ आबादी है, यहाँ लगभग 1 करोड़ लोग कोरोना महामारी से जूझेंगे। लेकिन इसको जो रोकने में भारत सरकार सफल हुई है, लॉकडाउन का सख्ती से पालन हुआ है, उसके लिए लोगों ने भी सख्ती से पालन किया है, तो सरकारों ने भी उसमें सख्ती से पालन किया। इसके कारण पूरी दुनिया आज अमेरिका की, अमेरिका के समेत भारत की तरफ देख रही है कि ये जो यहां भारत ने इस कोरोना वायरस से लड़ने में भूमिका निभाई है, इसमें अब शायद अमेरिका के राष्ट्रपति ने इस पे भी राय मशवरा किया है कि भाई हम इसको और कैसे इससे लड़ सकते हैं। वहीं अमेरिका के राष्ट्रपति ने जो बातचीत की है उसमें बात हुई अमेरिका में होने वाले दंगों को लेकर, और जैसा कि पूरी दुनिया जानती है कि भारत में यदा कदा जाति के नाम पे, धर्म के नाम पे यहाँ जो वामपंथी और लिबरल बैठे हैं, ये किस तरह से देश को बांटने वाली नीति करते हैं, और वामपंथियों ने यहाँ हमेशा इस देश को लड़ाने की और तोड़ने की कोशिश की है। तो दंगों से निपटने में भारत का अपना एक अनुभव है, और हाल ही में आपने देखा कि पूरे देश में किस तरह से सीएए को लेकर एक नकली आंदोलन खड़ा किया गया, लेकिन जिसको Modi सरकार ने बड़ी निपुणता के साथ उसको हैंडल किया और आज जो उसके साजिश करने वाले लोग थे, सीएए के नाम पर देश को आग में झोंकने वाले, धर्म के नाम पर लोगों को बांटने वाले, उन लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा रही है। तो डोनाल्ड ट्रंप ने इस मुद्दे पर आज Modi जी से बात की। हमें एक अंदेशा, एक अंदाजा है कि उन्होंने Modi जी से इस विषय पर बात की होगी कि इस तरह के दंगों से कैसे निपटा जाए, क्योंकि भारत के लिए ये जिस तरह का एक अनुभव रहा है कि जातियों में बांटे हुए और धर्म के नाम पर यहां भी लिबरल्स ने जिस तरह से फेक न्यूज के माध्यम से लोगों को भड़काने की कोशिश की, इस तरह यहां भी पूरे देश को जलाने की साजिश की। और आज भी आप देखिए कि ये लिबरल यहां जो बैठे हैं ये कहते हैं कि अमेरिका में जो दंगा हो रहा है इसी तरह का दंगा अगर भारत में भी हो, उनको भी यहां मुस्लिमों के नाम पर दंगा कराने की साजिश की जा रही है। ऐसे में डोनाल्ड ट्रंप का दंगों के ऊपर बात करना ये बताता है कि कहीं ना कहीं वो भारत को अपना मित्र देश समझते हुए और Modi जी का उस कार्य कुशलता पर उनका भरोसा है और इसलिए दंगों के ऊपर उन्होंने Modi जी से बात की। तो ऐसे समय में ये बातचीत होना अमेरिका के राष्ट्रपति की भारत के प्रधानमंत्री से, ये उन विपक्षियों के मुंह पे भी तमाचा है जो विपक्षी Modi जी से हमेशा सवाल पूछते हैं और Modi जी की उठाए गए कदमों पर ये सवाल खड़ा करते हैं। कोई तो कहता है राहुल गांधी जैसा कि आपने लॉकडाउन ठीक से नहीं किया, कभी वो जो है Sonia Gandhi कहती है कि आपने लेट शुरू किया, कोई विपक्षी दल कोई कदम उठाता है। वहीं ये सारे विपक्षी दल लिबरल्स और एनडीटीवी जैसे पत्रकार, एनडीटीवी जैसा चैनल और उनके पत्रकार ये देख लें कि अमेरिका जैसा महाशक्तिशाली देश आज भारत से कितने मुद्दों पर राय लेता है, राय मशवरा करता है। तो कहीं उन्होंने भारत के प्रधानमंत्री को चीजों में निपुण पाया है, उनकी कार्यकुशलता, उनकी कार्यशैली, उनकी विदेश नीति, उनकी नीतिगत फैसले, उससे आज दुनिया प्रभावित है। किस तरह से उन्होंने इन सब मुद्दों पर अपनी बेबाकी से राय रखी, ये ये भी बताता है कि भारत और अमेरिका के कितने मधुर रिश्ते हैं। वहीं आप जानते हैं कि चाइना ने भारत को एक तरह से कहें तो धमकाने की भी कोशिश की, ये कहते हुए उनका जो एक मुख्य पत्र है ग्लोबल टाइम, उसमें उसने लिखा कि चीन और अमेरिका के काफी समय से ट्रेड वार चल रही है। वहीं पिछले कुछ दिनों से भारत और अमेरिका के बीच संबंध भी बहुत मजबूत हुए हैं, इसलिए चीन ने भारत को सख्त हिदायत देते हुए कहा कि अमेरिका चीन के बीच चल रहे कोल्ड वार से भारत दूर ही रहे। लेकिन भारत ने चाइना की इस धमकी को दरकिनार कर दिया और उन्होंने कहा कि भारत और अमेरिका के संबंध ये एक पिलर की तरह हैं और इनसे हम बिल्कुल भी किसी तरह दूर नहीं हो सकते, मजबूती में एक दूसरे के साथ खड़े हैं। तो ये जो है, इससे चाइना बुरी तरह बौखला गया है कि ये बदलता हुआ भारत ये अब आंख में आंख दिखा करके बात करता है, जिसके साथ दुनिया के कई शक्तिशाली देश खड़े हैं। ऐसे में जब चाइना ने लद्दाख एरिया में अपनी सेना को उतार रखा है, आज वो उसकी नाक का सवाल बन गया है, क्योंकि उसे लग रहा है कि एक इंच भी सेना ने, भारत की सेना ने चाइनीज सैनिकों को आगे बढ़ने नहीं दिया है। ऐसे में इस मुकाबले पर वो अब ना तो उसको उगलते बन रहा है, ना निगलते बन रहा है। तो चाइना को इसमें भारी मात खानी पड़ेगी, क्योंकि अब भारत के साथ दुनिया की कई महाशक्तियां खड़ी हैं, जिसमें अमेरिका एक अच्छे मित्र की तरह लगातार हमेशा हर मुद्दे पर खड़ा है और चाइना को मुंह की खानी पड़ेगी। चाइना को सबक सिखाने के लिए इस समय अमेरिका और भारत एक हो चुका है, जिसमें आज कोरोना की जांच भी चल रही है। अमेरिका को जो शक था पहले कि WHO न्याय ठीक से नहीं कर पाएगी, आज WHO का ये रुख रहेगा कि जो भी इसमें दोषी है उसके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन लिया जाए। तो चाइना इन्हीं सब कदमों से और भारत की और अमेरिका की दोस्ती को देखते हुए वो चाइना पूरी तरह बौखलाया हुआ है, लेकिन क्या करे बेचारा, वो उसकी चाल चल नहीं रही है। और यहां जो लिबरल बैठे हुए हैं, भारत के अंदर जो चाइनीज एजेंट बैठे हुए हैं, उनके मुंह पे भी ताला लग गया है, क्योंकि बात बात में वो विदेशों का उदाहरण देते थे और आज वो देख रहे हैं कि अमेरिका आज भारत की मदद ले रहा है और भारत के गुणगान गा रहा है। तो राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप दुनिया की महाशक्ति में से एक हैं, लेकिन वो कभी भी Modi जी की तारीफ करने से चूकते नहीं हैं। जब भी उन्हें मौका मिलता है वो कहते हैं कि Modi जी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और Modi जी मेरे बहुत अच्छे मित्र हैं। इसी मित्रता के चलते आज देखिए Modi जी की कूटनीतिक जीत है कि वो आने वाले दिनों में ये G7 अब जो जी इलेवन हो जाएगा उसमें अमेरिका जाकर शामिल होंगे और मजबूती से दोनों देश मिलकर चाइना के विरुद्ध जो भी कार्रवाई करनी पड़ेगी उस कार्रवाई को करेंगे।